Good morning students, आज हम कर रहे हैं ट्वेल्थ क्लास से exercise 1.6 relation and function में binary operation आज स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है binary operation जो आपका है स्टार are to are, और हमें डिफाइन करना है A star B, A star B equal है A plus four B square. तो स्टार्टिंग हमें शो करेंगे तो A star B R to R आपके पास है, तो आर हमें यहाँ पे पहले सबसे पहले binary operation का मीनिंग क्या है, यदि आपके पास ऑपरेशन लगाने से पहले रियल से रियल वैल्यू रखते हैं और आपके पास जो रिजल्ट भी रियल नंबर आता है तो binary operation होगा यहाँ पे। तो हम यहाँ पे यूज करते हैं रियल नंबर, जैसे वन स्टार टू, तो यहाँ से हमें चेक किया तो यहाँ पे वैल्यू रखेंगे one plus four into two का स्क्वायर, ये आपके पास one plus four into four यानी आपके पास वन प्लस सिक्सटीन, यहाँ से आया सेवनटीन, सेवनटीन भी रियल, वन भी रियल और ये भी रियल, तो यहाँ पे आपके क्या हो जाएगा, binary operation होगा। यहाँ पे सेकंड पार्ट हमें बताना है, शो करना है ए स्टार बी यहाँ पे not binary, अब की बार जो binary operation है वो नेचुरल नंबर से है, तो हमें बताना है A star B, A star B is equal to A plus B minus two. यहाँ पे हम नेचुरल नंबर रखेंगे, ए की जगह भी नेचुरल, बी की जगह भी नेचुरल, और आपके पास रिजल्ट यदि नेचुरल आता है तो आपके पास binary operation होगा, यहाँ अन्यथा नहीं होगा। तो यहाँ पे ए की जगह मैंने रखा one plus sorry one star one, one binary one, तो यहाँ पे वन प्लस में वन माइनस टू यानी टू माइनस टू जीरो आया है, जीरो जो है नेचुरल नंबर नहीं है, तो ये आपके पास यहाँ पे हो जाएगा binary operation not binary operation. यहाँ पे लिखेंगे not binary operation. Second question start करते हैं, हमें बताना है binary operation on Q, binary operation हमें बताना है ऑन क्यू, क्यू यानी रेशनल नंबर के लिए फाइंड करना है one by two, Binary four by five if A star B is equal to A by two plus B by three. तो यहाँ पे ए की जगह हम रखेंगे वन बाई टू, बी की जगह रखेंगे four by five, one by two into में टू, ये टू आ जाएगा, प्लस बी की जगह हम फोर बाई फाइव, यहाँ पे हम रखेंगे थ्री। तो ये आपके पास वन बाई फोर प्लस में फोर बाई फिफ्टीन, एलसीएम रहेगा हमारे पास सिक्सटी, फोर से करेंगे फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन से करेंगे फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, आपके पास आएगा थर्टी वन अपॉन में सिक्सटी। ये भी आपके पास एक रेशनल नंबर है क्या हो, तो ये भी यहाँ पे binary operation. नेक्स्ट हमें फिर से एक और पार्ट इसी का, A star B A binary B is equal to two A plus में B, two A plus B upon में फोर। हमें फाइंड आउट करना है टू स्टार थ्री, यानी ए की जगह हम टू रखेंगे, बी की जगह three, two into two plus three upon में फोर, टू टू जा फोर प्लस में थ्री अपॉन में फोर, यानी आपके पास आएगा सेवन बाई फोर। ये भी आपके पास रेशनल नंबर है। एक और इसी टाइप का पार्ट है three upon five binary one by two, तो यहाँ पे हम लिखेंगे two into three by five ए की जगह प्लस वन बाई टू अपॉन में फोर, ये हो जाएगा six upon five plus one by two upon में फोर। यहाँ से एलसीएम रहेगा टेन, फाइव से करेंगे टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व प्लस टू से करेंगे फाइव अपॉन में फोर है, फोर अपॉन वन कर लें, ये आपके पास हो जाएगा सेवनटीन अपॉन में ten, twelve plus five seventeen upon ten, one by four, four by one का हो जाएगा वन बाई फोर, यानी सेवनटीन अपॉन में फोर्टी। यहाँ पे A operation B A binary B दे रखे आपको ए अपॉन में ए प्लस बी, यहाँ पे ऑपरेशन यहाँ पे क्या हो यानी एक रेशनल नंबर है, binary operation होने क्या हो यानी रेशनल नंबर, तो वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ए की जगह टू, बी की जगह थ्री, टू प्लस में थ्री, यानी यहाँ से आपके पास आएगा टू अपॉन में फाइव। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें निकालना है फोर ऑपरेशन फाइव, तो वैल्यू पुट करेंगे थ्री इंटू ए की जगह रखेंगे four plus four into B की जगह रखेंगे five minus two, three four जा ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी माइनस टू, यहाँ से आपके पास आएगा थर्टी टू माइनस टू यानी थर्टी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर में हमें डिटरमाइन करना है ए ऑपरेशन बी, ए की power B, A and B are natural number. तो जहां पे डिटरमाइन हो कोशिश करेंगे उसको ना करने की, यानी ये ए ऑपरेशन बी आपके पास नेचुरल नंबर ना आए। तो ए यहाँ पे मैंने पुट किया वन, ऑपरेशन बी, बी की जगह पुट किया टू, तो यहाँ पे बन गया वन की पावर टू, वन की पावर टू होता है वन, और वन क्या है कि नेचुरल, तो यहाँ पे binary operation होगा। यहाँ पे लिखेंगे ये binary operation है। सेकंड पार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में ए ऑपरेशन बी आपको दे दिया, ए प्लस में ए की power B, A and B are integer, determine करना है तो कोशिश करेंगे हम ये इंटीजर ना बने। तो यहाँ पे ए की जगह मैंने वैल्यू पुट की टू, ऑपरेशन बी की जगह वैल्यू पुट की माइनस थ्री, तो यहाँ से हम पुट करेंगे टू प्लस में टू की पावर माइनस थ्री, यहाँ से आपके पास आएगा टू प्लस में पावर को प्लस करेंगे तो वन बाई टू की पावर थ्री, यानी four plus one by eight LCM रहेगा एट यहाँ से थर्टी टू प्लस में वन यानी थर्टी थ्री अपॉन में एट। ये इंटीजर नहीं है, सॉरी इंटीजर नहीं है, तो यहाँ पे लिखेंगे not binary operation, not binary operation. Next part देखते हैं। Next question A operation B दे रखे आपको, आपके पास A minus one upon B plus one, A and B are rational number. यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर लेते हैं टू ऑपरेशन माइनस वन, तो ये आपके पास दोनों रेशनल नंबर हैं, तो यहाँ पे वैल्यू पुट की ए माइनस वन अपॉन में minus one plus one, two minus one one minus upon में जीरो। ये आपके पास रेशनल नंबर नहीं है क्योंकि p by Q, Q is not equal to zero होना चाहिए था, तो यहाँ पे not binary operation लिखेंगे, not binary operation. Next part देखते हैं। यहाँ पे ए और बी की जगह वैल्यू आप कोई भी रख सकते हैं, जैसे सपोज किया मैंने रख लिया वन ऑपरेशन टू, तो आपके पास वन प्लस में वन मल्टीप्लाई टू, तो ये आपके पास वन प्लस में टू यानी थ्री, थ्री भी आपके पास एक रेशनल नंबर है, तो यहाँ पे लिखेंगे binary operation, yes binary operation.
नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें ए ऑपरेशन बी दे रखे है, टू ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए और बी रेशनल नंबर है। हमें बताना है कि three operation five is not equal to five upon three है या नहीं, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो पहले निकालेंगे लेफ्ट हैंड साइड में, यानी थ्री ऑपरेशन फाइव, तो यहाँ से आपके पास आएगा two multiply three minus five का whole square, two multiply three six, six minus five का होल स्क्वायर, वन का होल स्क्वायर आपके पास वन। फिर चेक करेंगे फाइव ऑपरेशन थ्री, तो यहाँ से आपके पास आएगा two multiply five minus three का whole square, two multiply five ten minus three इसका होल स्क्वायर, ये आपके पास सेवन, सेवन का होल स्क्वायर आएगा फोर्टी नाइन, ये फोर्टी नाइन ये वन। तो यहाँ पे लिखेंगे three operation five, three operation five is not equal to five operation three. Next question हमारे पास ये ऑपरेशन यहाँ पे गिवन है, ये ऑपरेशन भी कॉम्यूटेटिव है। तो कॉम्यूटेटिव में हमें चेक करना है ए ऑपरेशन बी इक्वल आता है बी ऑपरेशन ए, यदि ये दोनों इक्वल हैं तो कॉम्यूटेटिव होगा, अन्यथा नहीं होगा। तो यहाँ पे ए और बी इंटीजर दिए गए हैं, तो ए को मैंने रख लिया वन ऑपरेशन टू, तो वन ऑपरेशन टू करते हैं तो फोर इंटू वन का स्क्वायर माइनस नाइन इंटू टू का स्क्वायर, यहाँ से आपके पास आएगा फोर माइनस टू टू जा फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, यहाँ से आपके पास आएगा माइनस थर्टी टू। अब चेक करेंगे क्या टू ऑपरेशन वन इसके इक्वल है, तो टू ऑपरेशन वन के लिए फोर इंटू टू का स्क्वायर माइनस नाइन इंटू वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, फोर जा सिक्सटीन माइनस वन का स्क्वायर वन, नाइन जा नाइन, यहाँ से आपके पास आएगा सेवन। यहाँ पे इक्वल नहीं है, इक्वल नहीं है तो not commutative. Next part देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें नॉट एसोसिएटिव बताना है, तो एसोसिएटिव के लिए होता है A operation B operation C, यानी ये आपका इक्वल होना चाहिए A operation B operation C, ये आपके पास इक्वल है तो एसोसिएटिव होगा, अन्यथा नॉट एसोसिएटिव। यहाँ पे ए और बी मैंने वन ऑपरेशन टू किया, ए ऑपरेशन बी, तो यहाँ से हमारे पास सॉल्यूशन करेंगे तो ए और बी की वैल्यू वन पुट की, तो ए ऑपरेशन बी की जगह मैंने वन पुट किया तो वन ऑपरेशन टू, तो इसको हम सोल्व करेंगे, ए ऑपरेशन इसको सोल्व करेंगे, ए की जगह वन रखेंगे, बी की जगह टू, तो ए की जगह वन बाई टू प्लस में टू बाई थ्री। यहाँ से आपके पास तो इसको हम सोल्व करेंगे तो आपके पास आएगा ए ऑपरेशन टू थ्री जा सिक्स, टू से करेंगे थ्री प्लस थ्री से करेंगे टू, टू जा फोर, यानी A operation seven by six. A की जगह वापिस वही से और बी की जगह सेवन बाई सिक्स, तो आपके पास आएगा one by two plus seven by six into three. यहाँ से आपके पास आएगा एलसीएम लेंगे एटीन, टू से करेंगे नाइन प्लस एटीन से करेंगे सेवन, तो यहाँ से आपके पास आया सिक्सटीन अपॉन में एटीन, कैंसिल आउट करेंगे, टू से करेंगे एट, टू से करेंगे नाइन, एट बाई नाइन। फिर राइट हैंड साइड चेक करेंगे। अब हम राइट हैंड साइड आपके पास रहेगी one operation two, one operation two, operation में रहेगा सी, और आपके पास ऑपरेशन दे रखे है A by two plus B by three, तो ए बाई टू यानी one by two plus two by three operation C. तो यहाँ से आपके पास रहेगा एलसीएम सिक्स, टू से करेंगे थ्री, थ्री से करेंगे टू, टू टू जा फोर, ऑपरेशन सी, यानी seven by six operation C. ये आपके पास यहाँ से आ चुका है। ये ए की जगह पुट करेंगे, सी की जगह आपके पास वन ऑपरेशन टू यूज करेंगे अब, तो यहाँ से आपके पास ए बाई टू यानी सेवन बाई सिक्स के साथ में लगाएंगे two plus B by three, तो बी की जगह आप रखेंगे टू बाई थ्री, एलसीएम रहेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व से करेंगे सेवन प्लस में थ्री से करेंगे फोर, फोर टू जा एट, यानी फिफ्टीन अपॉन में ट्वेल्व। यहाँ से कैंसिल किया थ्री फोर जा थ्री फाइव जा, यहाँ से आपके पास पहले जो वैल्यू आई थी वो थी eight by nine, eight by nine is not equal to five by four, तो नॉट एसोसिएटिव, नॉट एसोसिएटिव।
नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास सेम प्रोसेस हमें नॉट एसोसिएटिव से बताना है, तो हम चेक करेंगे A operation B operation C is equal आता है यदि आपके पास A operation B operation C, यदि ये दोनों इक्वल आते हैं तो एसोसिएटिव होगा, अन्यथा नॉट एसोसिएटिव। अब की बार हम बिना वैल्यू लिए इसी पे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले ए ऑपरेशन बी ऑपरेशन यहाँ पे सी, तो ए की जगह ए रखेंगे, बी की जगह बी, तो ए ऑपरेशन बी आपके पास आएगा A plus B two B, ये आपका आ चुका है प्लस ऑपरेशन सी। तो यहाँ पे अब हम चेक करेंगे ये वैल्यू ए का काम करेगी, ये वैल्यू बी का काम करेगी, तो ए की जगह A plus B two B plus two, B की जगह हमारे पास सी है तो सी, तो आपके पास आ गया A plus B two B plus में टू सी। अब हम करते हैं राइट हैंड साइड सॉल्व। यहाँ पे हमें करना है A operation B operation C, पहले इसको सॉल्व करेंगे तो ये ए ऑपरेशन रखेंगे सेम, ये आपका काम करेगी ए की जगह और ये आपका काम करेगी बी की जगह, तो यहाँ पे है बी प्लस में, क्योंकि ए की जगह हमें रखेंगे बी प्लस बी टू, बी की जगह रखेंगे सी, ये आपके पास बी ऑपरेशन सी आ चुका है। अब हम इसको ए की जगह करेंगे, ये वैल्यू आपकी ए होगी, ये वैल्यू आपकी बी होगी, तो ए प्लस में ए प्लस बी टू ओ बी, बी आपके पास है B plus B two C. Check करेंगे ए प्लस में टू बी प्लस में फोर सी, क्या ये दोनों इक्वल है? नहीं है, तो लिखेंगे नॉट एसोसिएटिव। ये भी आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम करते हैं two operation one by three निकालेंगे। ए और बी दोनों रेशनल नंबर हैं, तो ए की जगह two plus twelve multiply B की जगह one by three plus two multiply one by three, three से कैंसिल किया फोर, ये आपके पास आ जाएगा टू प्लस वे फोर प्लस वे टू बाई थ्री, यानी एलसीएम रहेगा आपका थ्री, ये आ जाएगा सिक्स प्लस में टू बाई थ्री, यहाँ पे एलसीएम लेंगे, एलसीएम रहेगा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन प्लस में टू, ये आपका ट्वेंटी अपॉन में थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमें ये बताना है, शो करना है कि ये नॉट कॉम्यूटेटिव है, नॉट कॉम्यूटेटिव हमें शो करना है।
Not commutative के लिए हम पहले निकालेंगे ए ऑपरेशन बी, आपके पास गिवन है, सेम रहेगा। एक बार चेक कर लेते हैं बी ऑपरेशन ए क्या आएगा। तो यहाँ पे ए की जगह आपका बी हो जाएगा plus twelve A plus B A. क्या ये दोनों इक्वल हैं? नहीं, तो ये आपके पास हो जाएगा not commutative, not commutative. Same question एक और इसी पार्ट इसी क्वेश्चन का, अब की बार हमें इसे बताना है नॉट एसोसिएटिव। तो ए ऑपरेशन बी आपके पास गिवन है, ए प्लस में twelve B plus A B, A और बी यहाँ पे रेशनल नंबर हैं, तो मैंने लिए पहले एसोसिएटिव के लिए लिखेंगे A operation B operation C, ये इक्वल होना चाहिए A operation B operation C, ये आपके पास इक्वल होने चाहिए। तो ए ऑपरेशन बी के लिए मैंने लिया वन ऑपरेशन टू, तो सबसे पहले ए ऑपरेशन को सेम बी की जगह रखेंगे वन, सॉरी जो बी ऑपरेशन सी है यहाँ पे वन रहेगा, यहाँ पे टू, यानी ए की जगह वन बी की जगह टू, तो यहाँ से आपके पास आ जाएगा वन प्लस में ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर प्लस में टू वन जा टू। यहाँ से आपके पास ए ऑपरेशन चौबीस दो छब्बीस और एक सताइस, ए की जगह वन बी की जगह ट्वेंटी सेवन, ए की जगह वन करेंगे वन प्लस में बी की जगह twelve multiply twenty seven plus A की जगह वन मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन, यहाँ से करेंगे वन प्लस में सताइस से सताइस दूनी चौवन, पाँच सताइस दूनी एकम सताइस और पाँच बत्तीस प्लस में सताइस, ये हो जाएगा सात चार ग्यारह और एक बारह, एक दो तीन दो पाँच तीन के तीन। लेफ्ट हैंड साइड सोल्व हो गया। अब हम चेक करेंगे ए ऑपरेशन बी, यानी वन ऑपरेशन टू, बाहर ऑपरेशन में रखेंगे सी को, वन ऑपरेशन टू करेंगे, वन प्लस में twelve multiply two plus one multiply two, operation रहेगा साथ में सी, बारह दूनी चौबीस दो छब्बीस और एक सताइस, सताइस ऑपरेशन सी, ये आपका ए ये आपका बी, ए की जगह twenty seven plus twelve, B की जगह आपके पास टू रहेगा प्लस ए मल्टीप्लाई ए आपका ट्वेंटी सेवन, सी यहाँ पे रहेगा टू, क्योंकि वन ऑपरेशन टू यूज किया था। ये आपका ट्वेंटी सेवन प्लस बारह दूनी चौबीस प्लस सताइस दूनी चौवन, चार चार आठ, आठ और सात पंद्रह, एक पाँच और एक छः, छः और दो आठ, आठ और दो दस। क्या ये दोनों इक्वल हैं? नहीं, तो लिखेंगे नॉट एसोसिएटिव।
तो ये आपके नोट एसोसिएटिव आज के है। इसी के साथ आपके टेन क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें। Thank you.